The dial number check the number have dialed. आपके द्वारा डायल किया गया नंबर उपयोग में नहीं है। कृपया डायल किए नंबर की।
सो गाइज, आज की वीडियो में जो ट्रिक हम बताएंगे उस ट्रिक का यूज अगर आप अपने फ़ोन में करते हैं तो आपके फ़ोन पे कोई भी कॉल करेगा ना तो यही बात बोलेगा कि डायल किया गया नंबर मौजूद नहीं है, कृपया नंबर चेक करके कॉल करें, या डायल किया गया नंबर व्यस्त है, या डायल किया गया नंबर जो है एरिया से बाहर है। इसी तरह का जो है अगर अब अगर बहुत सारा बात जो है यहाँ पे बोलेगा तो अगर आप ये ट्रिक अपने फ़ोन में लगाना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि आपके भी फ़ोन पे कॉल आ सकता है और आप भी अगर कॉल से परेशान हैं तो आप भी जो है इस तरह के अपने फ़ोन में कोड डाल के जो है ये एक्टिवेट कर सकते हैं कि कॉल करने वाले को बताएगा कि ये नंबर जो है एग्जिट ही नहीं करता है, मौजूद ही जो है नहीं है। तो ये कैसे होगा जानने के लिए आपको पूरे वीडियो को जो है आखिरी तक देखना होगा। सो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रामबाबू कुमार, आप देख रहे हैं My Tricks videos चैनल। सबसे पहले दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो यहाँ से वीडियो को लाइक कर दीजिए। इस वीडियो का लाइक का टारगेट रखता हूँ मैं दो हज़ार, देखते हुए दो हज़ार लाइक का टारगेट आप लोगों से कितना देर में पूरा होता है। शेयर नहीं किया तो दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पर शेयर कर दीजिए ताकि और लोग इस वीडियो को देख सके। दोस्तों अगर नए हैं, पहली बार चैनल का वीडियो देख रहे हैं तो नीचे SUBSCRIBE लिखा रेड कलर में बटन मिलेगा, बटन दबा के चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए फ्री में और घंटी पर टच करके ऑल वाला बटन दबा दीजिए और भी नया नया ट्रिक्स सीखने के लिए। नीचे जाके एक प्यारा सा कमेंट आप लोग जरूर कीजिएगा कि आप लोग ये वीडियो जो है कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, जहाँ से भी देख रहे हैं उस जगह का नाम लिख के जरूर भेज दीजिएगा। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बताते हैं दोस्तों कि आप ये ट्रिक अपने फ़ोन में कैसे लगाइएगा। सो गाइज, हम इसी फ़ोन पे इस फ़ोन से कॉल कर रहे थे और यहाँ पे देख सकते हैं टावर भी जो है दोनों फ़ोन में है, फिर भी जो है यहाँ पे कॉल नहीं लगा है। यहाँ पे बोल रहा था कि डायल किया गया नंबर एरिया पिन से बाहर है, एरिया कोड से बाहर है, मतलब एरिया से बाहर है, ये नंबर एग्जिट ही नहीं करता। ठीक है, तो ये कैसे किए हम बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे अगर ये चीज़ आप चाहते हैं कि आपके फ़ोन पे कॉल आ रहा है तो आप नहीं उठाना चाहते, आप चाहते हैं कि आपके फ़ोन पे कॉल आए ही नहीं, किसी और नंबर पे आए, या, या आप आपके फ़ोन का बैटरी शॉर्ट है और चाहते हैं कि इस नंबर इस मोबाइल पे कॉल ना आए, कोई दूसरा मोबाइल पे कॉल आए, लेकिन नंबर जो है यही नंबर है और इसी नंबर पर कोई कॉल करे तो दूसरा नंबर पर आए, तो उसके लिए जो है दोस्तों यहाँ पे जो है आपको एक सेटिंग जो है करना पड़ेगा, एक नंबर डायल जो है करना पड़ेगा, तभी जो है आप ये सब कर सकते हैं। दोस्तों कोई भी जियो का अगर सिम है ना आपके फ़ोन में लगा हुआ, तो आपको सिंपल क्या करना, स्टार दबाना है, फोर जीरो वन दबाना है, ठीक है, फिर स्टार दबाना है, इतना ध्यान में रख लीजिए, स्टार फोर जीरो वन और स्टार दबाना है। और फिर जिस मोबाइल पे आप जो है कॉल मंगाना चाहते हैं उस मोबाइल का नंबर आपको यहाँ पे डालना होगा। जैसे दोस्तों मैं पचासी उनचालीस बिरासी अड़सठ जीरो आठ, मैं चाहता हूँ कि इस नंबर पे जो है इस फ़ोन पे जो भी कॉल आए ना इस नंबर पे जाए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो है कॉल डायल कर दूंगा।
के लिए बिना शर्त कॉल फॉरवर्डिंग सक्रिय है।
Call forwarding is now active on your number.
तो यहाँ पे क्या हुआ, कॉल एक्टिव हो गया, जो है कॉल फॉरवर्डिंग जो है यहाँ पे सक्रिय हो गया, एक्टिव हो गया। अब इस नंबर पे हम कॉल करेंगे ना तो ये बताएगा ये नंबर एग्जिट ही नहीं करता या कोई दूसरा नंबर होगा तो उस नंबर पे जो है कॉल जाएगा, ठीक है। अगर दोस्तों स्विच ऑफ वाला जो नंबर बंद हो गया वो नंबर अगर आप इसमें डाल के एक्टिवेट कर देते हैं ना तो फिर जो है यहाँ पे बोलेगा कि नंबर एग्जिट ही नहीं करता है। और अगर आपके फ़ोन में जो है कोई दूसरा सिम लगा हुआ है, कोई दूसरा नंबर है आपके अदर मोबाइल में, तो वो वाला नंबर अगर आप इसमें डाल के एक्टिवेट कर देता है तो उसी पे कॉल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जो है, तो यहाँ पे जो हम नंबर डायल कर रहे हैं, इसी मोबाइल का नंबर डायल कर दिया है और यहाँ पे हम कॉल कर रहे हैं। सुन लीजिए क्या बोल रही है लड़की।
The dialed number does not exist. Please check the dialed. आपके द्वारा डायल किया गया नंबर उपयोग में नहीं है, कृपया डायल।
तो यहाँ पे हम स्विच ऑफ वाला नंबर, जो नंबर मेरा बंद है वो नंबर यहाँ पे डाले थे, तो इसलिए बोल रही है कि यहाँ पे उपयोग में नहीं है, बंद नंबर है। वही चालू नंबर डालते तो उस पर जो है कॉल आता है। तो इस तरह से आप लोगों को जो है दोस्तों चौंका सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि ये तो हो गया एक्टिवेट करने का बात, और आप इसको डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तब जो है डीएक्टिवेट कैसे कीजिएगा। तो डीएक्टिवेट करने के लिए सिंपली आपको डायल में जाना है और यहाँ पे स्टार फोर जीरो टू दबा के कॉल कर देना है। जिस नंबर से आप कॉल किए उसी नंबर से, मतलब सिम वन से अगर कॉल किए तो सिम वन के एक्टिवेट किए तो सिम वन से ही कॉल कीजिएगा, और दो से कॉल किए तो दो से ही जो है एक्टिवेट किए तो दो से ही कॉल कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही आप डायल कीजिएगा ना ये नंबर,
नंबर के लिए बिना शर्त कॉल फॉरवर्डिंग निष्क्रिय कर दिया गया है।
तो कॉल फॉरवर्डिंग निष्क्रिय हो गया।
Unconditional call forwarding.
अब इस नंबर पे फिर से जो है जो नंबर यहाँ पे डाल के कॉल किया है वो नंबर पे हम कॉल करेंगे तो क्या होगा कि इसी फ़ोन पे जो है कॉल आएगा। ये देखिए दोस्तों, ये रहा डायलर, और डायलर में जो डायल किए वही नंबर फिर से डायल करते हैं। अब देखिए कॉल इस पर आ जाएगा, तो आगे कॉल देख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को जो है चौंका सकते हैं, आप अपने फ़ोन पे जो है ये सेटिंग कर सकते हैं। अगर फ़ोन में डायलर का यूज करते हैं दोस्तों तो ये ट्रिक आपको ज़रूर सीख के रखना चाहिए, कोई परेशान कर रहा है अगर तो। सो गाइस वीडियो कैसा लगा, इस वीडियो से जरा कोई सवाल है तो नीचे आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।